कर दो सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर आपको पैसे भीजने का या फिर पैसे रिसीब करने का ऑप्शिन मिल जाता है यह जो भी सारे फीचर होते है यूपय आप में वह सब कुछ आपको मिल जाता है पूरा जो स्टेक्बार से प्रोस प्रोस्सेश कैसे आपको इसको रिश्टर करना है और कैसे यूज करने वह सब कुछ में आपको इस वीडियो का नितर्क देखते रहें और दूस्त इसके बाद आगर आपको क्या थे तो हमारा जो यह वीडियो पसंद आयो याप बात कर देंगे अपने के सेनिंस पर आपकी जाएंगे इसको घर लेना है यह तो आपको अधोर को ने होज़ला है आपको यहाँ पर फॉर्म से नहीं więc PARM Xu 21 मेरेगा तो नेटफर्क option में आपको यहाँ पर SIM card का option मिल जाता है या फिर आपके पास जो भी होगा वहाँ पर आपको SMS का जो option है वहाँ पर आपको उसी number पर कर देना होगा जो number आपके bank account में रिजिटर है दोस्तों यूनर आपके यहाँ पर क्लिक करने के बाद create and receive UPI profile पर क्लिक कर दीजिए यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको आपका जो रिजिटर मोबल नमर का वहाँ वह सेट करना हो इस account में आपका जो SBI का bank है करने उससे जो number linked होगा उसका आपके सेट करना है और दोस्तों एक बात का धियान आप रखे कि उस जो मोबाल नमर को यहाँ पर सेट कर रहे हो उसमें आपके Account नमर का है सेट करना होगा सेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आपके ऐटाम काट की did is cathedral करने होगी तुछुंद में आपका अगर यह पर पहले से इस बढ़ा option नहीं आएगा पर इस एकाउंट में मैंने पहरे से यूपर सेटप नहीं किया था इसलिए बढ़ा option आ रहा है यहां पर आपको आपको आपके जो कार्ट के है उसको यहां पर सेट कर सकते हैं तो आपको इस तरीका के इंडिटेक हैं पर हो चुका है इसके बाद दोस्तों मुझे आपको आपका जो यूपर आएडिया है बैंक अकाउंट है आपके जो आपको किसी के उप्चे करते हो तो आपको आपको यहां पर आपके जो गडिस्त है आप आपको इनकोल तो आपको पर्मिशन आपको देना होगा तो आपके जितने भी कॉंटेक्स होंगे वो आपको यह पर दिख जाएंगे और उसमें से अगर आप किसी के अकाउंट होता है तो आप लोग उसके मैंसे पेमिन कर सकते हो इसके मैंसे आप लोग किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे बिख सकतो तो यह बड़ा जो ऑप्शन है यह सब कुछ सेम है यहां पर उसके बाद QR का उप्शन आता है QR की मैंसे आप लोग QR को स्कैन करके पेखर सकतो है सभी जानते है तो नीचे आपको ही यहां पर कॉलेक्ट जो collection का और आपको उसको collection के लिए request दे सकते हैं कोई भी आपका amount जो आप लोग collect करना चाहते हैं तो वह amount वहाँ पर दे सकते हैं इसके बाद नीचे आपको manage or transaction option मिल जाता है transaction option के मदद से आप लोग नहीं अगर जितने भी transaction यहाँ पर किये होंगी तो वह सब कुछ आपको यहाँ पर दिख जाएगा और manage option के मदद से आप लोग यहाँ पर अपना जो bank account है उसको manage कर सकते हैं दोस्तों अगर आप लोग किसी दूसरे account को add करना चाहते है उसके लिए add account का बटन है और दोस्तों इसके बाद आप लोग अगर एक नया UPI ID create करना चाहते है उसके लिए आपको यहाँ पर create new का option मिल जाते है इस पर आप लोग क्लिक कर दिएगा तो यहाँ पर आपको एक न नया UPI ID बना सकते है दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग अपना जो UPI ID है उसको delete करना चाहते हो तो यहाँ पर जो view all UPI IDs का option है उसके आप लोग क्लिक कर दिएगा यहाँ पर जाके आप लोग अपना कोई भी UPI ID को delete कर सकते है जो कि आपने बनाया हो या फिडियो पहले से तो अगर आप उसको delete करना जाते हैं यहाँ से कर सकते हैं इसके आप दोस्तों यहाँ पर आपकी जो limit है वो 20,000 रुपए है मन्दब कि आप एक दिन में 20,000 रुपए का transaction यहाँ पर कर सकते हैं वह जैसे आम UPI application में जैसा होता है वैसी तो इसी दिरके से आप लोग यहाँ प लाइक और शेयर जबूर कीजिएगा और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना और पासमें जो बेल आइकन उसको क्लिक करना मत बुलेगा